आपके नाम से एक मोबाइल नंबर है और उस मोबाइल नंबर से एचडीएफसी बैंक मुंबई में एक खाता खोला गया है, जिस खाते में अवैध पैसा आता है और मनी लॉन्ड्रिंग का काम किया जाता है और इस कारण से आपके खिलाफ जो है सीबीआई क्रिमिनल प्रोसीडिंग तैयार कर रही है। और अगर आप चाहते हैं कि आप इस गिरफ्तारी से बच जाएं तो आपके खाते में जितने पैसे हैं तत्काल हमारे भेजे गए खाते में जमा करवा दीजिए और ये खाते में पैसा तब तक जमा रहेगा जब तक कि हमारी जांच पूरी नहीं हो जाती है, नहीं तो तुरंत आपको गिरफ्तार कर लिया जाएगा। गया के फेमस हार्ट सर्जन और बिहार IMA के अध्यक्ष डॉक्टर एन कुमार को एक कॉल आता है और उसके बाद डॉक्टर एन कुमार के साथ 4 करोड़ 40 लाख रुपया का Cyber Fraud हो जाता है। और जब इस बात के बारे में खुलासा होता है, जब इस बात के बारे में लोगों की जानकारी होती है, तो सबका होश उड़ जाता है। होश इसलिए उड़ जाता है क्योंकि ये अब तक का सबसे बड़ा साइबर ठगी का मामला है। साइबर ठगों ने 4 करोड़ 40 लाख रुपया का चपत जो है डॉक्टर एन कुमार को लगा दिया है, जो बिहार IMA के अध्यक्ष भी हैं। अब पूरी खबर क्या है आपको हम विस्तार से बताएंगे, लेकिन उससे पहले आप हमारा परिचय जान लीजिए। नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है। आप Janta Junction देखना शुरू कर चुके हैं और कैमरे के पीछे हैं विशाल। अब तक आपने कई तरीके के Cyber Fraud के बारे में सुना होगा, जिसमें लोगों को फोन किया जाता है और फिर अलग-अलग तरीकों से उनके साथ साइबर ठगी हो जाती है। लेकिन बिहार IMA के अध्यक्ष डॉक्टर एन कुमार के साथ जो है बिल्कुल अलग तरीके का फ्रॉड हुआ। Cyber Fraud करने वाले लोग जो हैं वो सीबीआई के अधिकारी बनकर के डॉक्टर एन कुमार को फोन किए। उनको बताया गया कि मुंबई में आपके नाम से एक सिम लिया गया है और फिर एक बैंक अकाउंट खोला गया है और उस बैंक अकाउंट से अवैध पैसा का लेन देन हो रहा है, मनी लॉन्ड्रिंग का काम हो रहा है। और इस कारण से सीबीआई के स्पेशल कोर्ट ने आपको यह आदेश दिया है कि हम जो खाता आपको भेज रहे हैं, आपके खाते में जितना पैसा है उस खाते में जमा करवा दीजिए, नहीं तो आपके खिलाफ जो है क्रिमिनल प्रोसीडिंग शुरू कर दिया जाएगा और फिर आप जो है बुरे फंस जाएंगे। अब साइबर ठगों ने 6 दिन में एक एक करके लगभग 123 खातों में डॉक्टर एन कुमार से 4 करोड़ 40 लाख रुपया जमा करवा लिया। 31 जुलाई से यह काम शुरू हुआ। 29 जुलाई को डॉक्टर एन कुमार को एक फोन आता है अननोन नंबर से। उस फोन को उठाते हैं तो जो बातें हमने आपको शुरुआती दौर में बताई वो उनको बताया जाता है। और उसके बाद जो है 31 जुलाई को पहली बार जो है डॉक्टर एन कुमार पहले खाते में पैसा डालते हैं और इन उसके बाद एक एक करके लगभग 123 खातों में 4 करोड़ 40 लाख रुपया डॉक्टर एन कुमार जमा करवा देते हैं, जिसके बाद एक बड़ा विस्फोट होता है। उसके बाद होता यह है 31 जुलाई से 6 अगस्त के बीच में इन अलग अलग खातों में डॉक्टर एन कुमार के द्वारा जब पैसा डाल दिया जाता है और 6 अगस्त को अंतिम खाते में जब पैसा डाला जाता है, उसके बाद से जिस नंबर से फोन आ रहा था डॉक्टर एन कुमार को, वो फोन बंद हो जाता है। डॉक्टर एन कुमार पैसा जमा कराने के बाद उस नंबर पर फोन करते हैं, वो फोन लगातार बंद बताता है। उसके बाद डॉक्टर एन कुमार को समझ में आ जाता है कि उनके साथ एक बड़ा फ्रॉड हो गया है और उसके बाद जो है वो साइबर सेल में और अपने नजदीकी थाना में जाकर के इस बात की शिकायत करते हैं और बताते हैं कि उनके साथ कैसे 4 करोड़ 40 लाख रुपए का फ्रॉड हो गया है और कैसे उनको लूट लिया गया है। अब पुलिस जो है फिलहाल इस मामले की जांच कर रही है। लगभग सड़सठ लाख रुपए जो हैं वो अलग-अलग अकाउंटों में होल्ड करवा दिए गए हैं, लेकिन बावजूद इसके पुलिस जो है अभी फिलहाल जो है इसकी तफ्तीश कर रही है कि आखिर वो नंबर किसके नाम पर था, उस व्यक्ति से जांच पड़ताल की जाएगी, पूछताछ की जाएगी। उसके बाद पूछताछ होगी इन तमाम 123 खातों खाता धारकों से जिनके नाम पर केवाईसी है और जिसके नाम पर ये खाते चल रहे हैं। अब आप समझिए कि एक इतना पढ़ा लिखा व्यक्ति जो बिहार आईएमए का अध्यक्ष है, उसके साथ जब 4 करोड़ 40 लाख रुपया का Cyber Fraud हो सकता है तो आप और हम किस खेत के मूली हैं। बाकी इस खबर को लेकर के आप क्या सोचते हैं और जिस तरीके से साइबर अपराध बढ़ रहे हैं, Cyber Fraud बढ़ रहे हैं, उसके बारे में आप क्या सोचते हैं, अपनी राय कमेंट करके हम तक भेज दीजिएगा और देखते रहिएगा Janta Junction. बहुत बहुत धन्यवाद।